उत्तरप्रदेश के रायबरेली में कल सोनिया गाँधी, राहुल गाँधी, प्रियंका गाँधी और अखिलेश यादव ने एक विशाल चुनावी जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान राहुल ने बीजेपी सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि 2024 का लोकसभा चुनाव इस बार पूरी तरह से अलग है। पहली बार किसी पार्टी और उसके नेता साफ तौर पर कह रहे हैं कि हम संविधान को बदल देंगे। राहुल ने संविधान की हिफाजत करने की बात की। राहुल ने कहा कि संविधान हमारी आवाज और हमारा भविष्य है। उन्होंने पीएम narendra modi पर हमला करते हुए कहा कि वह इस संविधान को खत्म करना चाहते हैं। रायबरेली के ITI ग्राउंड में सभा से पहले राहुल अमेठी में थे। वहां उन्होंने कहा कि राजनीति में जो उन्होंने सीखा है वो अमेठी की जनता ने उन्हें सिखाया है। उन्होंने कहा कि मैं 12 साल का था जब पहली बार पिताजी के साथ अमेठी आया था। उस समय यहाँ पर नौकरी नहीं थी, बंजर जमीन थी और कोई विकास नहीं था। राहुल ने कहा कि मैंने अपने पिता का जो रिश्ता अमेठी और यहाँ के लोगों से था वो अपनी आंखों से देखा है। राहुल ने आगे कहा कि आप लोग यह मत समझिए कि मैं रायबरेली से चुनाव लड़ रहा हूं, मैं आपका हूं, अमेठी का हूं था और रहूंगा। जानकार बताते हैं कि राहुल गाँधी रायबरेली से इसलिए मैदान में आए क्योंकि वह जीती हुई सीट थी। परिवार का लगातार कब्जा रहा है। साथ ही मां सोनिया गाँधी की भावनात्मक अपील भी साथ है। शुरुआत में राहुल एक तरफा आगे चल रहे थे, लेकिन भाजपा प्रत्याशी के पक्ष में गृहमंत्री अमित शाह की रैली व उनके पैतरों से भाजपा लड़ाई में लौट आई है। इसके बाद से कांग्रेस की रणनीति बदल गई। कांग्रेस के रायबरेली के प्रभारी व छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश सिंह बघेल ने राहुल को पीएम दावेदार के रूप में पेश कर भावनात्मक फायदा उठाने का दांव चला, मगर इससे गठबंधन व पार्टी की आंतरिक स्थिति भी उजागर हो गई। दरअसल कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ हुई प्रेस वार्ता में गठबंधन के पीएम पद पर राहुल की दावेदारी को लेकर सवाल हुआ। खड़गे की उपस्थिति में सपा मुखिया इस सवाल को रणनीतिक फैसला कहकर टाल गए। दूसरी ओर कर्नाटक के उपमुख्यमंत्री डीके शिवकुमार ने बृहस्पतिवार को कहा कि गठबंधन चुनाव बाद अपना नेता चुनेगा। राहुल बोले, मेरे परिवार का इस क्षेत्र से 100 साल पुराना रिश्ता है, कोई इस रिश्ते को तोड़ नहीं सकता। रायबरेली मेरे घर के समान है। प्रधानमंत्री narendra modi के कहने पर ईडी ने 55 घंटे तक मुझसे पूछताछ की, मुझे तोड़ने और झुकाने का प्रयास किया, लेकिन मैं सच्चाई के पथ पर चलता रहा और झुका नहीं। राहुल गाँधी ने कहा, सरकार ने मेरी संसद की सदस्यता खत्म कर दी, मेरा घर छीन लिया, लेकिन मुझे इसका कोई अफसोस नहीं है, क्योंकि इस देश के करोड़ों लोगों के दिलों में मेरा घर है।
मुझे सरकार के घर की जरूरत नहीं है। पीएम मोदी ने कई हथकंडे अपनाकर मुझे डराने का प्रयास किया, लेकिन मैं अपने पथ पर अडिग रहा। मैं जनता की भलाई के लिए हर प्रयास करता रहा। तो वही सोनिया गांधी ने क्षेत्र से अपने परिवार के वर्षों पुराने रिश्ते का उल्लेख करते हुए कहा कि वह अब अपने बेटे राहुल को इस क्षेत्र को सौंपती हैं। उन्होंने लोगों से कहा कि जिस तरह आपने 20 साल तक मुझे अपना समर्थन, स्नेह और प्यार दिया, उसी प्रकार अब राहुल को अपने परिवार का सदस्य मानते हुए स्वीकार करें और समर्थन दें। सोनिया ने कहा कि राहुल आपको निराश नहीं करेंगे और आपकी अपेक्षाओं पर खरा उतरेंगे। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने अपने संबोधन में कहा, रायबरेली से हमारे परिवार का बहुत पुराना रिश्ता है। यहाँ के लोगों ने हमारे परिवार को अपना परिवार माना, इसलिए वे वर्षों से हमें समर्थन, प्यार और स्नेह दे रहे हैं। यह रिश्ता अटूट है और आगे भी बना रहेगा। सपा नेता अखिलेश यादव ने अपने संबोधन में पीएम मोदी की तरफ इशारा करते हुए कहा कि देश के एक बहुत बड़े नेता जहां भी जाते हैं, उस क्षेत्र से अपना झूठा रिश्ता जोड़ लेते हैं।
सब लोग बैठ जाएंगे।
जनता को ऐसे लोगों से सावधान रहना होगा।
मैं साथियों से आग्रह करूंगा,
उन्होंने कहा कि यहां एकत्रित जनसैलाब यह बता रहा है कि चुनाव में राहुल गांधी रिकॉर्ड मतों से जीतेंगे।
एक बार म्यूजिक बंद। मैं आग्रह करूंगा विजय अग्निहोत्री जी, मोहम्मद इलियास जी, ओपी श्रीवास्तव जी, शत्रुघ्न सोनकर जी, आरपी यादव जी, अशोक सिंह जी और अजयपाल सिंह जी आए और इस देश में त्याग, समर्पण और देश सेवा की प्रतिमूर्ति आदरणीय सोनिया गांधी जी का स्वागत करें।
सपा नेता ने कहा कि लोग अब भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से उतारने के लिए तैयार हैं। इस बार केंद्र में सरकार बदलना तय है। रायबरेली की जनसभा से पहले अखिलेश यादव राहुल के साथ अमेठी के दौरे पर थे। वहां अखिलेश बोले, मुझे वो समय भी याद है जब अमेठी में मीठी चीनी के लिए कड़वा झूठ बोला गया था।
सोनिया गांधी जी का स्वागत करें।
ये कड़वा झूठ बोलने वालों ने क्या आपको तेरह रुपए किलो चीनी दी है क्या? अब जनता उन्हें वोट नहीं देने जा रही है। अब वो हमेशा हमेशा के लिए स्मृति हो जाएंगी। अखिलेश ने अमेठी से भाजपा उम्मीदवार स्मृति ईरानी पर अटैक करते हुए कहा कि जब से कांग्रेस और सपा साथ आए हैं, गठबंधन बन गया है। उन्होंने अपनी बंबई वाली टिकट कटवा ली है। ये एक पर एक नहीं है, हम लोग एक और एक ग्यारह होकर मुकाबला कर रहे हैं। अब भाजपा वाले नौ दो ग्यारह हो जाएंगे। अखिलेश बोले कि याद रखना किसान भाइयों, आपको अपने हक, पैदावार की कीमत के लिए दिल्ली जाकर धरना देना पड़ा था। किसानों को तकलीफ पहुंचाने के लिए इन्होंने सड़कों पर कीलें लगवा दी थीं। हालांकि किसानों ने परवाह नहीं की और तब तक बैठे रहे जब तक काले कानून वापस नहीं हो गए। अखिलेश ने पेपर लीक का भी मुद्दा उठाया। उन्होंने कहा कि कोई भी परीक्षा हुई, दस से ज्यादा पेपर लीक कराए गए। उन्होंने आरोप लगाया कि भाजपा ने जानबूझकर पेपर लीक कराए जिससे उन्हें नौकरी न देनी पड़े। अखिलेश ने कहा कि इन्होंने आपके भविष्य से खिलवाड़ किया है। अखिलेश ने कहा कि ये 400 पार का नारा लगा रहे हैं, लेकिन वास्तव में ये लोग 543 में से 400 माइनस करने के बाद 143 सीटें जीतने की बात कर रहे हैं।
जनता ने तय कर लिया है कि इन्हें 140 से भी कम सीटों के लिए तरसा देंगे। अमेठी से इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार के एल शर्मा गांधी परिवार के करीबी हैं। उन्होंने चार दशक से अमेठी में रहकर सांसद प्रतिनिधि के रूप में काम किया है।
अमेठी और रायबरेली की भैया जी आदरणीय priyanka gandhi जी से आग्रह करूंगा आप आए और हमें अपना संबोधन प्रदान करें। आदरणीय priyanka gandhi जी, priyanka gandhi.
ये समाजवादी के कार्यकर्ता और कांग्रेस के कार्यकर्ता एक सेना बन के लड़ रहे हैं, एकजुट एक सेना बन के लड़ रहे हैं और इंडिया गठबंधन को यहाँ उत्तर प्रदेश से विजयी बनाएंगे। मैं आप सबको बहुत बहुत आभार प्रकट करना चाहती हूँ कि किस तरह से आपने इस चुनाव में पूरे देश को दिखाया है कि दो पार्टियां नहीं, आप एक सेना है। दिल से आप साथ में लगे, दिल से आपने काम किया। कल, कल चुनाव का आखिरी, प्रचार का आखिरी दिन है। दो हफ्तों से हमने परिश्रम किया है। आप सब गांव-गांव गए हैं। ये रायबरेली क्षेत्र है। इस क्षेत्र से मेरे परिवार का एक बहुत गहरा प्रेम भरा, श्रद्धा से भरा हुआ रिश्ता है। इस रिश्ते को अटूट रखने के लिए आज मेरे बड़े भाई राहुल गाँधी जी यहाँ से आपके प्रत्याशी बने हैं। मैं ज्यादा लंबा नहीं बोलूंगी क्योंकि मेरी आवाज को सुनने की आपकी आदत है। आज अखिलेश जी और राहुल जी आपके सामने बोलेंगे। मैं सिर्फ इतना कहूंगी कि दस सालों से इस देश का आम आदमी, इस देश का गरीब, इस देश का किसान प्रताड़ित है। इस देश की पुकार थी, किसानों की पुकार थी कि हमारी आवाज सुनिए। मजदूरों की पुकार थी कि हमें राहत दीजिए। महिलाओं की पुकार थी कि हमारे साथ अत्याचार हो रहा है, हमें, हमें सुरक्षा दीजिए। इस देश की जन जन की पुकार थी कि आपकी सुनवाई हो, लेकिन narendra modi जी की सरकार में आपकी कोई सुनवाई नहीं हुई।
आज, आज इस देश में आंधी उठी है। इस देश की आवाज है, इस देश की पुकार है कि ये भाजपा की तानाशाही, भाजपा की जो सत्ता के लिए सब कुछ करने वाली सरकार को हटाया जाए और एक नई चेतना से एक नई राजनीति देश में स्थापित हो। इसका संदेश रायबरेली से पूरे देश में जाना चाहिए। रायबरेली की जागरूक जनता ने 100 साल पहले एक ऐतिहासिक आंदोलन शुरू किया। आप 100 सालों से सबसे जागरूक जनता है। यहां से देश को संदेश दीजिए कि आप एक नई तरह की स्वच्छ राजनीति चाहते हैं और मोदी जी की सरकार को उखाड़ कर फेंक दीजिए। एक बार मेरे साथ जोर से कहिए, पांच सा-, प-, पांच लाख, पांच लाख पांच लाख जय हिंद।
पार है, पार है।